अगले दिन परिधि खुद को एकदम नॉर्मल करते हुए हॉस्पिटल जाने के लिए रेडी होकर नीचे आ गई, जहां सुषमा और अक्षत उसका इंतजार कर रहे थे। मॉम, जल्दी से ब्रेकफास्ट दे दीजिए, मुझे बहुत भूख लग रही है। परिधि को इस तरह से कहता देखकर सुषमा को कुछ सुकून मिला। तभी वहां राहुल आ गया। आओ राहुल बेटा, तुम भी हमारे साथ नाश्ता करो, आओ।
नहीं आंटी, अब मैं ब्रेकफास्ट करके आया हूँ, आप कर लीजिए, तब तक मैं यहाँ सोफे पर बैठता हूँ।
ये कहकर राहुल सोफे पर बैठ गया और बाकी सब डाइनिंग टेबल पर बैठकर नाश्ता करने लगे। नाश्ता करके परिधि राहुल के साथ हॉस्पिटल के लिए निकल गई। I am happy कि अब चीजें वापस से ट्रैक पर आ रही हैं।
मैं तो कहता ही था कि सब ठीक हो जाएगा, पर आप बेकार में ही परेशान होने लगती थी। चलिए मैं भी कॉलेज के लिए निकलता हूँ अब।
ये कहकर अक्षत भी कॉलेज के लिए निकल गया। दूसरी तरफ हॉस्पिटल पहुंचते ही परिधि और राहुल अपने अपने डिपार्टमेंट में चले गए। परिधि ने देखा उसके डिपार्टमेंट में काफी चहल पहल है और एक नर्स इंटर्न्स को कुछ इन्फॉर्मेशन दे रही थी। परिधि भी आगे बढ़कर उनकी बात सुनने लगी। डॉक्टर पाठक को अभी कुछ और दिन लगेंगे। हमारे पास कल शाम को ही ये इन्फॉर्मेशन आई, पर साथ में हमें ये भी पता चला है कि एक बहुत काबिल सीनियर डॉक्टर हमें आज से ज्वाइन कर रहे हैं, तो हमने आप लोगों को आज से ज्वाइन करने को कह दिया। आप लोगों को उन्हीं सीनियर डॉक्टर के साथ शिफ्ट किया जा रहा है जो कुछ दिन पहले ही लंदन में पढ़कर और लगभग दो साल वहां प्रैक्टिस कर कर वापस इंडिया आए हैं। ये सुनते ही इंटर्न्स के बीच एक गहमा गहमी मच गई। अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई है, सो लिसन टू मी। ये सुनकर सब चुप हो गए। उनके ज्वाइन करते ही पंद्रह दिन से admit political leader mister Amitabh Awasthi की सर्जरी करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्हें दे दी गई है। इस सर्जरी में आप लोगों में से एक इंटर्न उन्हें असिस्ट करेगा और वो होंगी मिस परिधि शर्मा, जिन्हें डॉक्टर ने खुद सिलेक्ट किया है। ये सुनकर परिधि हक्की बक्की रह गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे रिएक्ट करे, लेकिन बाकी के इंटर्न्स उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने लगे। पर मैम, मैं इतने बड़े डॉक्टर को कैसे असिस्ट कर सकती हूँ? मुझे तो अभी कुछ भी नहीं आता। मेरा पहला दिन है आज इंटर्नशिप का। तो आ जाएगा, डोंट वरी। वैसे भी it would be a great learning experience for you, so chill. मुझे इन्फॉर्म करने को कहा गया, मैंने कर दिया। तभी एक वार्ड बॉय वहां आकर नर्स से बोला। नर्स डॉक्टर के बारे में सुनते ही वहां से फौरन जाने लगी। वो थोड़ा आगे बढ़ी ही थी, तभी पीछे से नर्स को आवाज देते हुए परिधि ने पूछा, वैसे सर का नाम क्या है? याद नहीं आ रहा है। नर्स ने डॉक्टर का नाम याद करते हुए पीछे मुड़ के परिधि से कहा ही था, तभी उसके साथ चल रहा वार्ड बॉय बोला,
ये आप डॉक्टर साहब से खुद पूछ लेना, फिलहाल अभी जल्दी करो, सर्जरी शुरू होने वाली है। आप भी रेडी होके ओटी में आ जाइए मैम।
वार्ड बॉय परिधि से ये कहकर वहां से चला गया। परिधि भी जल्दी से रेडी होने चली गई और थोड़ी देर में ऑपरेशन थिएटर के बाहर बाकी टीम मेंबर्स के साथ आकर खड़ी हो गई। तभी कॉरिडोर में कुछ डॉक्टर्स आते दिखाई दिए।
लो, आ गए सर, डॉक्टर कबीर गुप्ता। कबीर का नाम सुनते ही परिधि के पूरे शरीर में एक सिहरन सी दौड़ गई और उसने सामने देखा तो उसे कबीर पूरी सर्जिकल किट पहनकर आता दिखा। परिधि उसे देखकर एकदम शॉक्ड रह गई। परिधि को समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे रिएक्ट करे और उसे इस बात पर यकीन करना मुश्किल हो रहा था कि कबीर ने वही hospital as a senior doctor join किया है जहां वो इंटर्नशिप कर रही है। परिधि ने बेतहाशा गुस्से से उसकी तरफ देखा और वहां से सीधा हेड नर्स के ऑफिस में पहुंची। अरे डॉक्टर परिधि, इस वक्त तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें तो इस वक्त ओटी में होना चाहिए। उसी के रिगार्डिंग मुझे आपसे कुछ बात करनी है मैम। मैं इस ऑपरेशन का हिस्सा नहीं बनना चाहती। व्हाट? तुम्हें अंदाजा भी है कि तुम क्या कह रही हो? डॉक्टर कबीर ने खुद तुम्हारा नाम रिकमेंड किया है और तुम इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी छोड़ रही हो। परिधि ने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। तुम्हारा क्या रीजन है उसे जानने में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, पर तुम्हारी सीनियर होने के नाते मैं तुम्हें बस एक बात याद दिलाना चाहती हूँ कि डॉक्टर के प्रोफेशन में उनके पर्सनल रीजंस कभी भी नहीं।